प्रियबालकाह नमस्कारह अत्र संस्कृत कक्षायाम भवताम सरवेशाम स्वागताम अहम अगनी मित्र शास्त्री मया सह वर्तते क्रिपाशंकर जाट महोदये चात्राह अध्यवयम शष्टी कक्षायाह एक विन्चम पाठम पठिश्यामह सहस्ती सुभाशितानी आगच्छ चात्राह सरव प्रतममवयम सुभाशितानी किम भवन्ती इती विशये चर्चाम कुरुमय सु अर्थात सुन्दरम भाशितानी अर्थात भाशणम यस्मिन श्लोके सुन्दरम भाशणम वर्तते स सुभाशितम कथ्यते बहुवचने तानी सुभाशितानी अर्थात यत्र सुन्दरम भाशणम शोभना वारता शुष्ठु कतनम भवती स सुभाशितम भवती अत्र अस्मिन पाठे श्लोक माध्यमेन सुभाशितम वर्तते आगच्छ प्रियविद्यार्थिन वयम श्लोकानाम अर्थ सहितम अत्र अध्यैनम कुरुम श्लोकानाम उच्चारनम कथम कर्तव्यम सस्वरम श्लोकानाम उच्चारनम कथम भवती अस्यपी वयम अत्र चर्चाम करिश्चाम हैं सरवप्रतमम पूर्वा भ्यासे अत्र पूर्वा भ्यासे आगतानाम द्वादश श्लोकानाम भवद भी ही पूर्वासू कक्षासू अध्यैनम कृतम अधुनावयम सस्थी कक्षायाम आगतानाम नूतनाम श्लोकानाम सस्वर अध्यैनम करिश्चाम हैं अस्माकम प्रथम श्लोकास्ति त्वमेव माता चपिता त्वमेव त्वमेव बंधुष्च सका त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविनम त्वमेव त्वमेव सरवं ममदेव देव भावार्थः प्रिय विद्यार्थिनह अस्य श्लोकास्या अर्थ अस्ति अत्र श्लोके परमात्मनम त्वम इती संबोधनेन संबोधितम वर्थते श्लोके उक्तम वर्थते त्वमेव माता चपिता त्वमेव अर्थात हे परमात्मन त्वमेव मम माता अस्ति त्वमेव मम पिता अस्ति त्वमेव बंदुष्च सखात त्वमेव अर्थात त्वमेव मम बंधु अर्थात भ्राता सखाच मित्रश्च त्वमेव वर्थते अर्थात त्वमेव मम भ्राता त्वमेव मम मित्रह वर्थते त्वद अतरिक्तम मम अन्यकोपि नास्ति त्वमेव विद्या द्रविनम त्वमेव हे भगवन त्वमेव मम विद्या वर्थते अर्थात मम पारश्वे या विद्या अस्ति यद ज्यानम अस्ति तद सरवम त्वमेव द्रविनम त्वमेव मम द्रविनम अर्थात धनम वर्थते त्वमेव मम विद्या त्वमेव मम धनम अग्रे श्लोक्य उक्तम वर्थते त्वमेव सरवम मम देव देव अर्थात हे देवानाम देव त्वमेव सरवम मम अस्ति अर्थात मम पार्ष्वे यत किमपी अस्ति तत सरवम त्वम एवह मम त्वमेवम माता, त्वमेवमम पिता, मम भ्राता, मम मित्र, मम विद्या, मम धनम स्यत, किमपि मम पार्ष्वे वर्तते, तत सरवम त्वमेव हे देवानाम देव, मदियतु सरवम भवानेव, अयम भाव अस्मिन श्लोके पुक्तम वर्तते अधुना दितिया श्लोकह अपी स्वर्णमै लंका नामे रोचते लक्ष्मन जननी जन्मभूमिष्च स्वरगाद पीगरी असी अरथः अस्मिन श्लोके भगवान राम स्वकियम अनुजम लक्ष्मनम कथयती यत हे लक्ष्मन यद्यपी लंका स्वर्णमै अस्ती स्वर्ण निर्मिता अस्ती नामे रोचते लक्ष्मन तथा पी हे लक्ष्मन एशा लंका महियम ना रोचते जननी जनम भूमिष्च स्वर्गाद पीगरी असी यतोही जननी अर्थात माता जनम भूमि अर्थात मात्र भूमि स्वर्गाद अपीगरी असी स्वर्ण मै लंका अर्थात यद्यपी लंका स्वर्ण मै वर्थते तथा पी लक्ष्मन एशा लंका महियम ना रोचते मम कृते तू मम माता मम जनम भूमि एव स्रेष्ठा वर्थते अतह जननी जनम भूमि स्वर्गाद अपीश्रेष्ठ तरी भवती अयम भाव अस्मिर श्लोके प्रकटितम वर्थते आगच्च अधुनावयम अग्रिमम मिश्लोकम पठामे भुक्त्वात्रिनाने शुष्कानी पीत्वातोयम जलाशयात दुग्धम यच्छंति लोके भ्यो धेनवो लोकमात रहा प्रियचात्राह अच्च्मिन श्लोके धेनुनाम अर्थात गवाम महत्व विशये वर्णितम वर्थते अत्र उक्तम वर्थते यथ धेनवह गावह लोकमात रहा अस्चे संसारस्चे मातरह संती भुक्त्वा त्रिनानी शुषकानी अर्थात गावह शुषकानी नीरसानी त्रिनानी भुक्त्वा खादित्वा पित्वा तोयम जलाशयात तथाच जलाशयात सरोवरात तोयम जलम पित्वा दुग्धम यच्छंती लोकेभ्य जनेभ्य दुग्धम ददती वस्तुतह असमात कारनात धेनवह गावह लोक मातरह अस्य संसारस्य मातरह संती असे अयंभाव गावह त्रिनानी घादित्वा जलम पित्वा अम्रित स्वरूपम दुग्धम असमभ्य ददती यथा माता निश्वार्थ भावनया स्वपुत्रस्य पालनम करोती तथेव गावह अपी निश्वार्थ भावनया यद किंचिदपी खादित्वा यद किंचिदपी पित्वा असमाकम कृते अम्रित सद्रिशं दुग्धम यच्छंती अतह अस्मात एव कारणात एता अगावः सर्वेशाम लोकानाम मातरह संती माता इव वर्तते अस्तो अस्माकम अग्रिमाः श्लोका वर्तते प्रिये छात्रहा परोपकाराय फलंति व्रिक्षा परोपकाराय वहंति नद्यः परोपकाराय दुहंति गावः परोपकाराय फलंति व्रिक्षा अर्थात व्रिक्षाह परोपकाराय अन्येशाम हिताय फलंति परोपकाराय वहंति नद्यः तथेव नद्यः सरीतः परोपकाराय अन्येशाम हिताय वहंति जलंवहंति परोपकाराय दुहंति गावः तथाच गावः अपि अन्येशाम कल्यानाय हिताय एव दुग्धम यच्छंति वस्तुतह एतेशरवे परोपकाराय कार्यम कुर्वंति निश्वार्थ भावनया तथेव अस्माकम इदम शरीरम अपि परोपकारार्थम वर्तते अन्येशाम कल्यानाय वर्तते अन्येशाम हित कार्य करनाय वर्तते अस्ये श्लोकस्ये संपून भाव अयम यद यथा व्रिक्षाह परोपकारार्थम फलं ददती फल युक्ता भवती नद्यह अपि अन्येशाम कल्यानाय वहंती गावह अपि अन्येशाम कृते दुग्धम यच्छंती तथेव अस्माकम मनुष्य शरीरम अपि परोपकारार अर्थात अन्येशाम कल्यानाय एव अस्ति अतह अस्माभी अस्मात शरीरात कल्यानाय कारियम करणियम अस्तु धन्यवादह